हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका चौधरी आप सभी का अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज के इस वीडियो मॉड्यूल का टॉपिक है स्वयं_प्रकाश जी का जीवन परिचय। जी हाँ, इस एक ही वीडियो में हम स्वयं_प्रकाश जी का जीवन परिचय, इनकी प्रमुख रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं और भाषा शैली का अध्ययन करने वाले हैं। तो देखिए, जीवन परिचय। हिंदी कहानीकार के रूप में विख्यात स्वयं_प्रकाश जी का जन्म 20 जनवरी 1947 को मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ। इनका बचपन राजस्थान में व्यतीत हुआ। यही मैकेनिकल इंजीनियरिंग अर्थात यांत्रिक अभियांत्रिकी की पढ़ाई करके एक औद्योगिक प्रतिष्ठान में नौकरी करने लगे। इन्होंने हिंदी में एमए किया तथा 1980 में पीएचडी की। कुछ समय नौकरी करने के पश्चात इन्होंने स्वैच्छिक मतलब अपनी इच्छा से सेवानिवृत्ति ले ली, अर्थात रिटायरमेंट ले लिया। स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के बाद ये भोपाल में रहे और वहीं पर वसुधा पत्रिका के संपादन कार्य से जुड़े रहे। जन्म कब हुआ बेटा? 20 जनवरी 1947 को। कहाँ हुआ? मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में। इनका बचपन कहाँ बीता? राजस्थान में। इन्होंने पीएचडी कब की? सन 1980 में। एमए कौन से सब्जेक्ट से किया? हिंदी से। क्लियर? अब बात आती है बेटा इनके प्रमुख पुरस्कारों की। देखिए, इनकी साहित्यिक सेवाओं के लिए इन्हें पहल सम्मान, वनमाली पुरस्कार, राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार, भवभूति सम्मान, सुभद्रा कुमारी चौहान आदि पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। मृत्यु। कहानी लेखन में अत्यधिक प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले स्वयं_प्रकाश जी का 7 दिसंबर 2019 को मुंबई में निधन हो गया। कब हुआ बेटा? 7 दिसंबर 2019 को। कहाँ हुआ? मुंबई में। और मैं आपको बता दूं कि मुंबई में भी लीलावती अस्पताल में इनका निधन हुआ था। ठीक है। प्रमुख रचनाएं। स्वयं_प्रकाश का रचना संसार कहानी विधा के रूप में अधिक सजा संवरा है। मतलब जो इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं वो कौन सी है बेटा? कहानी है। अब तक उनके 13 कहानी संग्रह, 5 उपन्यास, कुछ निबंध, नाटक तथा संपादन प्रकाशित हो चुके हैं जो निम्नलिखित हैं। सबसे पहला है कहानी संग्रह मात्रा और भार, सूरज कब निकलेगा, अगली किताब, आएंगे अच्छे दिन भी, आदमी जात का आदमी आदि। अब देखिए बेटा इनके उपन्यास जलते जहाज पर, ज्योति रथ के सारथी, उत्तर जीवन कथा, बीच में विनय और ईंधन, ये इनके क्या है बेटा? उपन्यास है। निबंध देखिए, दूसरा पहलू, रंगशाला में एक दोपहर, एक कहानीकार की नोटबुक आदि। नेक्स्ट है नाटक, चौबोली, सबका दुश्मन, फिनिक्स, ये इनके क्या है बेटा? नाटक है। लास्ट है संपादन, वसुधा, चकमक और क्यों, ये तीनों इनके क्या है बेटा? संपादन है। क्लियर?
नेक्स्ट टॉपिक है बेटा साहित्यिक विशेषताएं, वेरी इंपॉर्टेंट। स्वयं_प्रकाश के साहित्य पर आदर्शवादी विचारधारा का काफी प्रभाव है। आदर्शवादी विचारधारा क्या होती है बेटा? सृष्टि का सार तत्व जड़ पदार्थ नहीं अपितु मूल चेतना है। मतलब ईश्वर द्वारा धर्म के निकट पहुंचाना किस विचारधारा में आता है बेटा? आदर्शवादी विचारधारा में। इनकी कहानियों तथा उपन्यासों में मध्य वर्ग के जीवन के विविध अर्थात अनेक पक्षों पर प्रकाश डाला गया है, इसलिए विद्वान इन्हें मध्य वर्गीय जीवन शैली के महान चितेरे कहते हैं। क्या कहते हैं? मध्यवर्गीय जीवन शैली के महान चितेरे। इनकी कहानियों में शोषण के विरुद्ध चेतना का भाव देखने को मिलता है। इन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से सामाजिक जीवन में जाति, संप्रदाय और लिंग भेद के विरुद्ध प्रतिकार के स्वर को उभारा है। ये देशभक्ति की नारेबाजी के विरुद्ध है, क्योंकि ये मनुष्य के आचरण में ही देशभक्ति देखना चाहते हैं। इनकी कृतियों में देश, समाज, नगर, गांव की सुख समृद्धि देखने की आकांक्षा प्रकट हुई है। Clear? Next and last topic, भाषा शैली। स्वयं_प्रकाश ने अपनी रचनाओं के लिए सरल, सहज एवं भावानुकूल भाषा को अपनाया है। उन्होंने लोक प्रचलित खड़ी बोली में अपनी रचनाएं की। इनकी भाषा में हिंदी, उर्दू, तत्सम, तद्भव, देशी शब्दों का मिलाजुला रूप देखने को मिलता है। मुहावरे और लोकोक्तियों का मंजुल प्रयोग भी इनकी रचनाओं में दृष्टिगत होता है। अनेक स्थानों पर इन्होंने अपनी कहानियों में व्यंग्य शैली का प्रयोग कर व्यवस्था पर चोट की है। स्वयं_प्रकाश जी सीधी सरल शब्दावली में गूढ़ बात कह देने में निपुण है, अर्थात सीधी सरल भाषा में ही गहरी बात कह देने में निपुण है। इनकी शैली की सहजता और नवीनता पाठक को सहज ही आकर्षित करती है। क्लियर? तो डियर स्टूडेंट्स, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.